अगर हम बात करें कि इंडियन इकोनॉमी आफ्टर 1991, सबसे पहली बात इसकी जरूरत पड़ी क्यों? 1991 तक आते आते जो हमने नेहरूवियन इकोनॉमिक्स शुरू किया था, सोशलिज्म शुरू किया था, और उनकी पुत्री इंदिरा गांधी ने भी राष्ट्रवाद और समाजवाद को आगे जब बढ़ाया, तो धीरे धीरे एक समय आया कि समाजवाद में क्या खास बात होती है। समाजवाद समानता की बात तो करता है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन क्या होता है वो सुरक्षा दे देता है, सिक्योरिटी देता है। मेरे मेरे डिबेट को बड़े ध्यान समझना, क्योंकि मैं पॉलिटिकल डिबेट कर रहा हूं अभी समय। तो वो सुरक्षा भी दे देता है। अत्यधिक सुरक्षा बड़ी घातक होती है। ये आपके अंदर एक इंसान के अंदर टेंडेंसी होती है जिसको हम लोग बोलते हैं उसका, जिसे कहते हैं आराम का क्षेत्र कहते हैं, कंफर्ट जोन बोलते हैं उसको। वो कंफर्ट जोन दे दे, और जैसे ही मनुष्य के साथ होता है, मनुष्य जो है मूल रूप से एक बड़ा आलसी प्राणी है, ठीक है, अगर पेट भरा हो तो वो काम करना नहीं चाहता। तो समाजवाद पेट भरने का जुगाड़ कर देती, जो सब्सिडी दे दिया, तुम्हें सहायता दे दी, सब कुछ दे दिया, समानता लेकर चले आए, अमीरों से छीन लिया, रॉबिनहुड पांडे बन गए, तो वो तो सब ठीक है। लेकिन क्या होता है, एक बड़ा वर्ग जो होता है वो सुस्त हो जाता है, मतलब अपनी क्षमता। जब मुझे पता है कि मुझे हर समय ये मिलना, मान लो जैसे तुम ही हो, अब तुम्हें पता है कि टेस्ट में OjaanK sir सबको पांच नंबर देंगे, किसी को फेल नहीं करेंगे, पांच नंबर दे ही दे रहे हैं, और ठीक है, मतलब फिफ्टी परसेंट मार्क्स तो OjaanK sir देंगे ही दया के रूप में। कभी हम कह देते सर हमें नहीं आता, हम नए हैं, हम जो है गांव देहात से आए, चार आंसू हमने जो टपका दिए, तो OjaanK sir पांच नंबर देंगे देंगे। तो मुझे अब ज्यादा क्या करना है यार, फिफ्टी परसेंट मार्क्स तो मिल ही जा रहे हैं। जो TOPPER है OjaanK sir उसके नंबर काट देते हैं कि हम तुम्हें आठ से ज्यादा नहीं देंगे, और तुम्हें हम जो है वो किसी भी हालत में जो कुछ भी नहीं कर रहा उसको पांच मिलना। तो बोला यार क्या यार इतनी ज्यादा मेहनत करने की क्या जरूरत है। तो आप कभी भी अपनी क्षमताओं को नहीं बढ़ा पाओगे। जैसे किसी ने कहा कि असमानता क्यों होती है, कुछ दिन पहले मुझसे किसी स्टूडेंट ने क्वेश्चन पूछा था कि पूंजीवाद में असमानता क्यों होती है। असमानता इसलिए होती बेटा क्योंकि क्षमताएं अलग अलग होती हैं। आपकी और मेरी क्षमता या आपकी क्लास के दो बच्चों की क्षमता कभी एक नहीं हो सकती। देखो मैं सबको पढ़ा रहा हूं, लेकिन कुछ ऐसे बच्चे हैं जैसे मान लो अंजलि हो गई या तमाम अन्य स्टूडेंट हो गए तुम्हारी क्लास में जो साढ़े सत्रह अठारह नंबर तक लेकर आ रहे हैं। कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनको एक या दो नंबर मिले। अच्छा, पढ़ा मैं सबको बराबर रहा हूं, ऐसा नहीं कि किसी के सवाल का जवाब नहीं दे रहा हूं या उसको एक के कान में जाके बोला है कि बेटा ऐसे ऐसे होता, दूसरे को मैंने कहा तुम कान बंद करो, ऐसा भी नहीं हो रहा, सबको बराबर सुनाई पड़ रहा है। लेकिन क्या होता है, हमारी कैपेबिलिटीज अलग अलग होती है। पूंजीवाद का जो मूल सिद्धांत है वो कैपेबिलिटीज यानी क्षमताओं का सिद्धांत है। आप जितनी क्षमता बढ़ा सकते हैं आप उतना अर्न कर सकते हैं। जैसे बिल गेट्स हो गए, जैसे मार्क जुकरबर्ग हो गए, या तमाम ऐसे लोग हो गए, स्टीव जॉब्स हो गए, टिम कुक हो गए, बोले आप जितनी क्षमता का हो उतना करो। समाजवाद सुरक्षा दे देता है, तो उससे हमें एक आर्थिक समानता तो दिखाई पड़ती है कि सबको बराबर बराबर है, लेकिन क्षमताओं का नाश हो जाता है। मतलब अगर मैं कर सकता था मैं क्यों करूंगा, मैं क्यों करूंगा। मान लो जैसे कई बच्चे इस बार ट्वेल्थ क्लास पास हो गए, सबको सरकार ने बोला सबको हम पास कर रहे हैं। अब जो बच्चा खूब मेहनत किया था वो क्या होगा, हतोत्साहित होता है। और जो बोला अरे यार भगवान कोरोना दो साल और लंबा खींच दो, यही चल रहा चर्चा, दो साल और लंबा खींच दो। मान लो जो टेंथ में इस तरह निकला, बोले ट्वेल्थ में भगवान हम भैया का निकला हमारा भी निकलवा दो, हम भी इसी तरह निकल जाएं, किसी तरह निकल जाएं। तो क्या होता है, वो क्षमताओं का आपका क्षमताएं अर्जित की जाती हैं, याद रखिए, क्षमताएं दी नहीं जाती। सब्सिडी या सहायता दी जा सकती है, it can given by the government और एनी बॉडी, बट क्षमताएँ व्यक्तिगत होती हैं, पर्सनल होती है। जो मेहनत कर रहा है, मेरी क्लास के साथ चल रहा है, मेरे डिबेट को ध्यान से सुन रहा है, नोट्स बना रहा है, उसको वो क्षमताएँ अर्जित हो जा रही है। तो पूंजीवाद और समाजवाद में हम पॉलिटिकली डिबेट कर सकते हैं, लेकिन व्यक्तिगत रूप से देखें तो ये क्षमताओं का अंतर है। तो आज क्यों सारे देश जो है वो पूंजीवाद की तरफ जा रहे हैं, हर देश की तरफ मूवमेंट हो रहा है, ठीक है, किसी भी रूप में। क्यों? क्योंकि जब तक राष्ट्र के लोग अपनी क्षमताएँ नहीं बढ़ाएँगे तब तक राष्ट्र कभी भी आगे वैल्यू एडिशन नहीं कर पाएगा। केवल सरकारी तंत्र ये सब छोटी छोटी आबादी वाले देशों में चल सकता है, भारत जैसे बड़ी आबादी वाले देशों में नहीं चल सकता। खैर हम आगे बढ़ते रहे और धीरे धीरे उन्नीस सौ इक्यानवे में हमारे साथ बहुत दिक्कतें हो गई। जैसे भारत ने नए तेल की खोज बंद कर दी क्योंकि रशिया उसका परम मित्र हो गया था। 1991 में जो है रशिया जो है उससे पहले कोल्ड वॉर चल रहा था और हम काफी हद तक जो है वो सैद्धांतिक रूप से हम रशिया के साथ थे। रशिया हम रशिया के साथ हमने जो है वो संधि कर ली थी कि अगर भारत के ऊपर आक्रमण होता तो रशिया के ऊपर आक्रमण के बराबर माना जाएगा। उधर अमेरिका जो है, अमेरिका बहुत एग्रेसिव हो गया था उस समय, जो है बाईपोलर वर्ल्ड हुआ करता था, ठीक है, उन्नीस सौ इक्यानवे। अब मैं तुम्हें बता रहा हूं इकोनॉमी में पॉलिटिक्स कैसे इन्वॉल्व होती है। तो उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले दुनिया दो ध्रुवों में बटी हुई थी, एक तरफ यूएसएसआर था, संयुक्त रूस जिसे कहते हैं, संयुक्त जो है वो रशिया, और दूसरी तरफ अमेरिका था। अमेरिका हर दर्जे की कोशिश कर रहा था कि कोल्ड वॉर का अंत जो है वो रशिया के समापन के साथ हो, वो तोड़ना चाहता था, वो दुनिया में राज करना चाहता था, एकल ध्रुवी बनना चाहता था, यूनिपोलर बनना चाहता था। खैर उन्नीस सौ इक्यानवे में उसको ये मौका मिल गया। पहली बात, जो जॉर्ज बुश सीनियर था उसके समय में यह हुआ कि उन्होंने खाड़ी देशों पे, मतलब इराक के ऊपर हमला कर दिया। इराक के साथ हमारा आता था तेल, ठीक है, हम इराक से तेल मंगाते थे। इराक के ऊपर खाड़ी युद्ध हुआ और खाड़ी देशों के ऊपर उसने जो है वो भयानक जो है वो दिक्कतें पैदा कर दी। तो सद्दाम हुसैन ने क्या किया, अमेरिकन बेड़े जो हैं वो गल्फ के अंदर यानी खाड़ी के अंदर प्रवेश ना कर सके, उसने क्या किया, लाखों लाखों लीटर जो है वो तेल समुद्र के ऊपर फैला दिया। तेल क्या होता है, हल्का होता है, वो पानी के ऊपर फैल जाता है। तो खाड़ी युद्ध में जो है वो अमेरिका को लगा कि वो चूंकि उसको तेल की बड़ी जरूरत थी तो वो खाड़ी देशों पर कब्जा करना चाहता था। और वहां पर क्या दोनों जो एक तरफ तो वो क्रिश्चियनिटी थी, एक तरफ मुस्लिम जो है वो सेगमेंट थे। तो अमेरिका जो है ये माहौल जो बदल गया, धार्मिक हो गया कि क्रिश्चियनिटी वर्सेस इस्लामिज्म जो है वो कहानी आ गई, और उसमें भी शिया और सुन्नी का दो विभाजन अन्य तय हो गया। खैर माहौल बहुत गर्माता रहा। अमेरिका की महत्वाकांक्षा थी कि वो तेल को पकड़ ले और किसी भी तरह से मध्य एशिया, दक्षिण पश्चिमी एशिया में वो एंटर करना चाहता था, ठीक है। तो अब तेल जिसको मिल जाता तो फिर वो क्या करता, वो कभी भी रशिया को भरने नहीं देता। उसका सबसे बड़ा दुश्मन जैसे तुम तुम्हारा पाकिस्तान के साथ होता है, वैसे अमेरिका और रशिया के बीच में था। तो उस समय यूएसएसआर को वो तोड़ना चाहता था। यूएसएसआर बड़ा ताकतवर था क्योंकि कई देशों का संगठन था वो। खैर मामला आगे बढ़ा और क्या हुआ कि उसने ढेरों तेल पानी में से बहा दिया समुद्र के ऊपर, और वो तैर ऊपर था। उसने कहा कि अगर तुम्हारे समुद्री बेड़े अगर इस खाड़ी में घुसे तो मैं आग लगा दूंगा इसमें, और तेल आग पकड़ लेगा अगर पानी, तो सब कुछ पता था जल जाएगा। खैर कुल मिलाकर जो है वो खाड़ी युद्ध लंबा खींचा, लेकिन इससे क्या हुआ कि दुनिया में तेल की सप्लाई बंद हो गई, क्योंकि वो बहुत बड़ा तेल का सप्लाई भारत को वहीं से मिलता था। खाड़ी से आवाजाही बंद हो गई, जो आपका गल्फ था वहां से आवाजाही बंद हो गई। अब भारत के ऊपर तेल की भयानक क्राइसिस आ गई।
ठीक है, लेकिन केवल यही क्राइसिस नहीं थी। दूसरी क्राइसिस, अब ध्यान से कहानी को सुनते जाना, दूसरी क्राइसिस थी कि जो यूएसएसआर था वो हमारा सबसे बड़ा दोस्त था और हमारे नेता उस समय इतने आलसी हो गए। मैंने कहा ना, सुरक्षा आपको आलस पैदा करती है। जब आपको पता है कि मार्क्स आपको मिल ही जाएँगे तो पढ़ के क्या होगा, चल भाई पबजी खेलते हैं, चल भाई गेम खेलते हैं, ठीक है। जब तुम्हें पता है कि किसी भी तरीके से आप जो है वो इतने मार्क्स पाई जाओगे तो आप कभी भी मेहनत नहीं करोगे। ये बहुत सिंपल सा है। हमारे यहाँ जो है गरीबी हटाओ का नारा वारा देकर और पूरा सब्सिडाइज कर दिया पूरा माहौल, और हम मैक्सिमम जो है आयात करने लगे थे। हम अपने लिए ज्यादा उत्पादन नहीं करते थे। हमारे यहाँ महँगाई जो उस समय बहुत जो है आगे चली गई, तेल हमारे पास आना बंद हो गया। दूसरा हमारे यहाँ कहानी हुई कि उसी समय मिखाइल गोर्बाचोव की गवर्नमेंट थी वहां पे रशिया यूएसएसआर में, और अमेरिका ने उसको कन्विंस करके किसी भी तरह यूएसएसआर को तोड़ दिया। 1991 में यूएसएसआर टूट गया, मिखाइल गोर्बाचोव की गवर्नमेंट थी और टूट गया, और अमेरिका पूरी दुनिया का इकलौता बादशाह हो गया। और जब तुम्हारी कोई सहायता करने वाला है, मान लो तुम्हारे घर में आग लगती तो हमेशा बाल्टी लेकर आ जाता पानी लेकर, चलो चलो बुझाते हैं। लेकिन अब उसी घर में आग लगी तो तुम्हारे यहां बाल्टी लेके कैसे आएगा? पहले अपनी आग बुझाएगा ना। ये विश्व का सिद्धांत है। तो यूएसएसआर जैसे ही टूटा, हम उसके ऊपर इतना डिपेंडेंट हो गए थे। हमारे नेता लोग अभी डॉक्यूमेंट्री पढ़ते होंगे, उनकी जो खुफिया एजेंसी थी केजीबी, वो देश चलाती थी। आपने सुना होगा इंदिरा गांधी गवर्नमेंट भी कई लोग ऐसे थे जो सारी सूचना, कैबिनेट की सूचना भी जो है वो केजीबी को बेच दिया करते थे, ठीक है। तो इस तरह के वहां पे सेगमेंट चला करते थे। तो अब वहां पर क्या हुआ कि माहौल पूरा खराब हो गया। अब यूएसएसआर जो हमारा मददगार था वो टूट गया, खुद ही टूट गया, तो हमारी सहायता क्या करेगा। तीसरा, हमारे यहाँ सब कुछ हम सब कुछ लाइसेंस राज कर लिया था, हर हमारे यहाँ देश में काम ही करना बड़ा मुश्किल था और हम सब कुछ विदेश से मंगा लेने के मूड में थे। हमारे यहाँ महंगाई बहुत ज्यादा बढ़ गई इस सब चक्करों में। अब हम बिल्कुल ही बर्बाद होने के कगार पे पहुंच गए। एक बहुत बड़ा क्राइसिस, मैंने इसको सेवन स्टोरीज में बहुत विविध तरीके से पढ़ाया है। तो इसके पीछे मैंने पूरी कहानी सुनाई, वेब सीरीज सुनाई कि वैन आती है, वैन में क्या होता है, पूरी फिल्मी स्टाइल में वो क्लास चलती है। तो खैर हम यहाँ पे बेसिक इसको जान लेते हैं। तो 1991 में हमारे पास एक भयानक संकट आके खड़ा हो गया। मतलब कहते हैं कि हमारे पास दो हफ्ते का भी तेल खरीदने के पैसे नहीं थे, देश कंगाल होने का, हमारा फॉरेन रिजर्व खत्म हो गया था। तो खैर ऐसे में आईएमएफ पश्चिम ये देख रहा था, अमेरिका जीत चुका था, अमेरिका पूरी दुनिया को अपने कब्जे में ले। लोग कहते हैं कि राव मनमोहन मॉडल था, इंडिया ने खोला, खोला नहीं है, खोला तो स्वाभिमान का शब्द है कि हमने अपनी इकॉनमी को अपने हिसाब से खोला ना, खोलना पड़ा। टीएसआर सुब्रमण्यम की किताब आपको दिखाई थी, टीएसआर सुब्रमण्यम। तो टीएसआर सुब्रमण्यम ये कैबिनेट सेक्रेटरी थे, सी, जो सीनियर, ये अपनी किताब में जब इसमें आप पढ़ोगे, इसमें लिखते हैं कि भाई उसमें एक कार्टून छपा है, उसमें राव मनमोहन का हाथ मोड़ दिया। आईएमएफ ने आया, बोला कि तुम्हें अब हमारी शर्तें माननी पड़ेंगी। तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड दुनिया के देशों को पूंजीवाद की तरफ लेके जा रहा, क्योंकि लड़ाई क्या थी, समाजवाद बनाम पूंजीवाद। यूएसएसआर जो था समाजवाद का जो है वो बॉस था और अमेरिका पूंजीवाद का बॉस था, और पूंजीवाद जो जीतेगा दुनिया का बाजार उसका, दुनिया बाजार है अमेरिका के लिए, तो वो दुनिया के बाजार पे कब्जा करना चाहता था और करना क्या था उसको। तो सिंपली उसने आईएमएफ को मौका मिल गया, भारत बर्बाद हो गया, रशिया टूट चुका था, कोई भी जो है उसको मदद करने वाला नहीं, बोला चलो अब हम पॉलिसीज को अडॉप्ट कराते तुम्हारे यहाँ। बोला हम अब तुम्हारी बैलेंस ऑफ पेमेंट यानी भुगतान संतुलन की समस्या खत्म कर देंगे, तुम सिंपली एक काम करो, ये भारत को आर्थिक उदारीकरण की तरफ लेकर जाओ। उदारीकरण का मतलब हमारा सामान अब भारत में आसानी से आ सके, और उसी को हम लोग एलपीजी पॉलिसी बोलते हैं। तो 1991 की ये कहानी थी बेसिकली एक संकट यानी क्राइसिस से जन्म हुआ। ये हम बाई चॉइस नहीं था, ये बाई डिफॉल्ट था, मतलब हमें करना पड़ेगा, यू हैव टू, राइट। तो ये तीसरा एक सेगमेंट था, और इससे पहले के जितने भी सेगमेंट थे उसमें हमारे आर्थिक बदलाव हुए थे। लेकिन ये एक ऐसा सेगमेंट है जिसको बहुत ध्यान से तुम लोगों को इसको मेरे बाद इसको पढ़ना है। यहां मैं जहां छोड़ूंगा उसके बाद तुम्हें इसका अध्ययन करना है। तुम्हें सोचना पड़ेगा, क्या ये सोशियो पॉलिटिकल सेगमेंट नहीं था? क्या हमारे समाज में, ऐसे समाज में जहां पर हम कम में खुश थे, हम नारी और महिला को महत्व देते थे, 1991 से पहले हमारे यहाँ रेप की इतनी घटनाएं नहीं हुआ करती थी। लेकिन आज पोर्नोग्राफी, आज अश्लील सामग्री, आज जो महिला को टीवी भी खोलते तो उसको वस्त्र के रूप में दिखाते हैं। हमारे समाज में जो पतन हो रहा है, क्या उसके पीछे इस तरह का जो पश्चिम का सब कुछ मॉडल है वो जिम्मेदार नहीं है, जिसको 30 सालों में उन्होंने हमारे समाज के अंदर बहुत गहरे से भिगो के मारा है? क्या 1991 के बाद से हमारा समाज, हमारी इकॉनमी, हमारी पॉलिटिक्स सब कुछ चेंज होने लगी? क्या हमारे मूल्यों का पतन होने लगा, वैल्यूज हमारी डिप्रिशिएट हो रही हैं? तो सबसे पहले 1991 लिखो, भारतीय अर्थव्यवस्था उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद, हेडिंग डालो, भारतीय अर्थव्यवस्था उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद। लिखो सबसे पहले एलपीजी पॉलिसी, एलपीजी नीति। एल का मतलब हो गया उदारीकरण, लिबरलाइजेशन, लिबरलाइजेशन, उदारीकरण, उदार हो जाएंगे, समझा चुका हूं इसके बारे में। पी फॉर प्राइवेटाइजेशन, निजीकरण, मतलब निजी स्वामित्व होगा, सरकार अपनी भूमिका कम करेगी। एंड जी फॉर ग्लोबलाइजेशन, भूमंडलीकरण। एल फॉर लिबरलाइजेशन, उदारीकरण, P for privatisation and G for globalisation, भूमंडलीकरण। तो भूमंडलीकरण का मतलब होता है पूरे विश्व में हम सबके साथ लिंक होंगे, व्यापार के रूप में, संस्कृत के रूप में हम लिंक होंगे। इसको नाम दिया गया राव मनमोहन मॉडल। उस समय मन, राव साहब नरसिम्हा राव प्रधानमंत्री थे और जो हमारे मनमोहन सिंह सर थे वो वित्त मंत्री थे, तो इसको राव मनमोहन मॉडल कहा गया। तुम्हारे लिए क्वेश्चन है, कौन सी पंचवर्षीय योजना में राव मनमोहन मॉडल लॉन्च हुआ? जब ये राव मनमोहन मॉडल लॉन्च हुआ तो उसमें कौन सी पंचवर्षीय योजना चल रही थी? होमवर्क है तुम्हारे लिए। क्या किया गया था इसके बाद? कहानी तुम्हें समझ में आई? NCERT इतने डिटेल में नहीं बताता है, क्योंकि मैंने क्राइसिस पढ़ाया है इसलिए मैंने इसको आपको बताया कि इस तरह की वैश्विक घटनाएं ऐसी हुई थी 1991 में, हमें ये करना पड़ा था। ठीक है, टीएसआर सुब्रमण्यम भी लिखते हैं कि भारत को चॉइस नहीं थी कोई और, तो ये विकल्प नहीं था, मजबूरी थी हमारी। चलिए आगे, High emphasis on the open market and industry. देखो इसमें क्या किया गया, लिखो, खुले बाजार और औद्योगिक नीति पर विशेष जोर दिया गया। खुला बाजार ये किसने दिया था, याद है? लिबरल एडम स्मिथ। बाजार रेशनल होता है। अब तो तुम्हें सब कुछ आ गया होगा अगर मेरी क्लास तुम्हें याद है तो। खुला बाजार और उद्योग, खुला बाजार और उद्योग पर अत्यधिक जोर।
उद्योग, इंडस्ट्री, इंडस्ट्री क्यों जरूरी है? अब तो मेरे हर बच्चे को एकदम रटा होना चाहिए, एक शब्द नहीं, एक कॉन्सेप्ट मैंने नहीं छोड़ा है। इंडस्ट्री क्यों जरूरी है, उद्योग क्यों जरूरी है, सेकेंडरी एक्टिविटी क्यों जरूरी है? मेरा हर बच्चा ना छाती चौड़ी करके कह सकता हाँ भाई बताओ मेरे कॉन्सेप्ट क्लियर है। किसी को भी पकड़ लो, सीनियर से सीनियर को पकड़ लो भाई। ये पूरा जो है खेल, यूपी जो NCERT कहता है कि मैक्सिमम जो है इसमें पढ़ाया गया इंडस्ट्रियल पॉलिसी, औद्योगिक नीति ही सबसे ज्यादा। हमारी औद्योगिक नीति वहां से चेंज हो गई क्योंकि हम मैक्सिमम इससे पहले इंपोर्ट कर रहे थे। हम तो आराम से बैठ गए थे, घड़ियाल बन के बैठ गए थे कि दरियाई घोड़े की तरह कि अरे आ रहा है, आ रहा है, रशिया हमें भेज रहा होगा, हिंदी चीनी भाई भाई, और जो है रशिया वाला गाना वाना गा के हम खुश थे। बट थिंग इज, इंडस्ट्री क्यों, वाई? मुझे वो लाइन दो जो मुझे चाहिए। इंटरव्यू में बोलने के लिए ज्यादा शब्द नहीं होते हैं। हाँ शाबाश, वंडरफुल। डेरिवेटिव एम्प्लॉयमेंट। किसी सीनियर को बोलो कि बोले आए ये क्या होता है, बोले बेटा हम समझाते हैं तुम्हें, हम ओजांकियन हैं। डेरिवेटिव एम्प्लॉयमेंट, व्युत्पन्न रोजगार। भारत की आबादी बढ़ी थी, व्युत्पन्न रोजगार में कई फायदे हैं। सबसे बड़ी बात ये अर्थव्यवस्था के व्युत्पन्न रोजगार कब होगा, जब प्राइमरी और टर्सरी दोनों को जोड़ लेता है। बड़ी आबादी को आप रोजगार, अब जब मैं रोजगार बोलता हूं, ठीक है, इंडस्ट्री बोलता हूं, अब तुम्हें समझ में आ गया, अब तुम्हें वो चक्र तुम्हारे उसको बना के अपने कमरे में टांग लो, तुम्हें समझ में आ गया होगा कि अब ये सर क्या कह रहे हैं। ये रोजगार उत्पादन, इंडस्ट्री उत्पादन करती है। अब तुम्हें सारा समझ में आ गया, उत्पादन बढ़ेगा तो रोजगार बढ़ेगा, रोजगार बढ़ेगा, आय बढ़ेगी, आय बढ़ेगी, बाजार बढ़ेगा, बाजार बढ़ेगा, तो बार बार बोलते रहो इसको, सेविंग्स बढ़ेंगी, सेविंग बढ़ेगा, निवेश बढ़ेगा, निवेश बढ़ेगा, तो फिर और ज्यादा हम उत्पादन कर पाएंगे, पूंजी निर्माण कर पाएंगे। राइट और रॉन्ग? अब तो सबको समझ में आ गया होगा कहां पर है। यह फायदा होता है इकोनॉमी को, इसीलिए मैं उसको मैजिकल चक्र बोलता हूं, उसको मैं जादुई बोलता हूं, क्योंकि वो एक समझ में आ जाने के बाद तुम्हें पता चल जाएगा कि इकोनॉमी में क्या चीज कहां हो रही है। चलिए अब हम बात करते हैं सबसे ज्यादा फोकस क्यों किया गया था 1991 में। चलिए, component of industrial new industrial policy 1991, इसको न्यू कहा गया क्योंकि एक नए सेगमेंट, हालांकि बहुत ज्यादा हम सक्सेसफुल नहीं हुए, फिर भी हमने कोशिश की। हमें समझ में आ गया कि बिना इंडस्ट्रियलाइजेशन के बाबू ये काम नहीं होने वाला हमारा, ठीक है। इतने बड़े देश को अब बिना औद्योगिकरण और बिना निजीकरण के सरकार सब कुछ नहीं कर सकती। तो एक्चुअली में पार्टी ये नेहरू की थी, लेकिन नेहरू के मॉडल को पलट दिया। नेहरू ने कहा था सब कुछ सरकार तय करेगी, सब कुछ सरकार, सब कुछ सरकार बनाएगी, सब कुछ तय करेगी, सरकार को क्या करना है योजना आयोग तय करेगा। इसने उलट दिया, बोला अब सरकार जो है वो इंडिकेटिव रहेगी, यानी सांकेतिक रूप से काम करेगी, निजी क्षेत्र को आने दो, उसके पास अच्छी वर्क कल्चर है, वो अच्छे से उत्पादन कर सकता है। इतने बड़े राष्ट्र को हम उत्पादन करके रोजगार नहीं दे सकते, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। देखो, नई औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे के प्रमुख अवयव, पहला अवयव था लिबरलाइजेशन, उदारीकरण। उदारीकरण उदारीकरण का मतलब होता है कि आई ट्रस्ट ऑन यू. उदारीकरण को मतलब बोलता है आई ट्रस्ट ऑन यू, मैं तुम पर विश्वास करता हूँ। और ये ऐसा राष्ट्र रहा है जो अपने लोगों पर विश्वास नहीं करता। तुम्हें बताएँ, जब हमें फॉर्म वॉर्म भरना होता था स्टूडेंट लाइफ में, तो हमें किसी सरकारी अधिकारी से अटेस्ट कराना होता था, प्रमाण करता था कि हम ही हैं ओजांग, ठीक है। तो वो जो हमें कभी नहीं, बाप दादा, उसमें थोड़ा बहुत पैसा भी लगता था। कई बार जब नहीं हो पाता था, किसी को बिचौलिया भी होता उसको पैसा भी देना पड़ता था कि वो जाके अटेस्ट करा, तो वो अपना एक मोहर मारने का पैसा ले, जो मुझे कभी नहीं जानता ना मेरा रिश्तेदार है, मतलब मुझसे ज्यादा, मेरे रिश्तेदारों से ज्यादा, मेरे बाप दादाओं से ज्यादा जो है वो कोई एक अधिकारी, सरकारी अधिकारी वो मुझे प्रमाणित करता था कि हम जो है हम ही हैं। अब देखिए सेल्फ अटेस्टेड खत्म हो गया। तो पहले क्या था कि मतलब मैं ही हूँ या मैं कोई काम करना चाहता हूँ तो बहुत ज्यादा दिक्कतें इसमें जो है वो हमारे सामने आती थी, बहुत ज्यादा समस्या, बहुत समय तक 1991 के बाद भी ये प्रॉब्लम रही है, 2000 तक ये प्रॉब्लम रही है, क्योंकि पुरानी जड़ों को खोदने में बहुत समय लगा। तो अब हम लोग जो है वो अब काफी चीजें टेक्नोलॉजी के माध्यम से हम उसको सुधारने की कोशिश कर रहे हैं। तो उदारीकरण का मतलब होता है कि मैं आप पर विश्वास करता हूँ। तो राष्ट्र के लोगों पर ही जब राष्ट्र विश्वास नहीं करता, सरकारें विश्वास नहीं करती हैं, तो वो दिक्कत पैदा हो जाती है। मुझे कोई काम करना है, मैं तुमसे क्यों पूछूँ, मैं तुमसे, तुम मुझे अनुमति दोगे, तुम, तुम एक अधिकारी हो, एक एग्जाम पास करके तुम जो है वो अधिकारी बन गए हो, तुमने जिंदगी में नहीं पता कि ये जो है वो प्रेशर सिस्टम कैसे होता है, ये मशीन कैसे काम करती है, गलता कैसे, बोले ना भैया हम तुम्हें बताएँगे क्या सही है क्या गलत है। जिसने जिंदगी में अपने किचन में कुछ नहीं जो है प्रेशराइज किया हो, कुछ नहीं बनाया हो, वो जाकर जो है वो बॉयलर का लाइसेंस देता था। ये स्थिति थी। रिफॉर्म इंडस्ट्रियल सेक्टर लिखो, पहला काम था औद्योगिक क्षेत्र में सुधार करना। अब तो तुम समझ गए होगे कि इंडस्ट्री में क्यों। Next one, abolition of industrial licensing. पहला, जिसको हम लोग उस समय लाल फीता शाही कहा करते थे, रेड टेपिज्म कहा करते थे, यही हमारे देश का अवरोध था। मुझे उद्योग कुछ भी करना है, ठीक है, मुझे उद्योग कुछ भी करना है तो मुझे सबसे पहले इतने लाइसेंस लेने पड़ते थे। और हर जगह तुम्हें पता ना, हमारे यहाँ उल्टा, विज्ञान का उल्टा हमारे अधिकारी काम करते थे। जो सरकारी अधिकारी थे वो विज्ञान का उल्टा काम करते थे। विज्ञान कहता है कोई चीज हल्की हो तो तेजी से उड़ेगी, ये कहते थे जब तक फाइल पे वजन नहीं आएगा, तुम समझ गए हो कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, तब तक फाइल आगे नहीं बढ़ेगी। तो उल्टा ही चलते थे, गतिकी के सिद्धांत के उल्टा। तो पहला इन्होंने क्या किया, एबॉलिशन ऑफ इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग, औद्योगिक लाइसेंस लेने की प्रथा का निवारण, औद्योगिक लाइसेंस लेने की प्रथा का निवारण। इसको लाइसेंस राज भी कहा जाता था, इंस्पेक्टर राज। हर बात का तो इंस्पेक्टर था उस समय, सरकार तय करती थी कि तुम क्या करोगे क्या नहीं करोगे। ऐसा नहीं कि बहुत कुछ खत्म हो गया हमारे यहाँ, हाँ इस बीच में काफी कुछ सुधरा है पिछले 10-15 सालों में, जब से टेक्नोलॉजी आई है, डिजिटल टेक्नोलॉजी आई है।
Next one, small scale industry को बढ़ावा देना। अब तो तुम समझ गए होगे। गांधी फिर आ, अब गांधी याद आए बहुत उन्नीस सौ इक्यानवे में। नेहरू गांधी में लड़ाई इसी बात पे हुई थी। नेहरू कहते थे बड़े बड़े उद्योग होंगे, गांधी कहते थे ना, भारत की आत्मा गाँव में रहती है, गाँव में हर हर हाथ को रोजगार दे दो, भारत जहाँ था वहाँ पहुँच जाएगा। और वहाँ पे गांधी को वो समझ नहीं पाए एक्चुअली। आज फिर से उन्होंने, उनकी सरकार ने कहा, कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, उन्होंने कहा स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को बढ़ावा देना, लिखो लघु उद्योगों को बढ़ावा देना। तो हमने इतिहास में बड़ा बेशकीमती समय बर्बाद किया अपना। बोला कैसे, how? By the de reservation. De reservation का मतलब क्या हुआ? उद्योगों का गैर आरक्षीकरण करके। लिखो, इसमें क्या थे कि ढेर सारे लोग, सरकार ने ढेर सारे काम अपने बोले हम ये करेंगे, हम ये करेंगे, हम ये करेंगे, हम ये करेंगे, सब हम करेंगे। अब आदमी सोच रहा भैया तुम ही सब करोगे तो हम क्या करेंगे? बोले चलो हवन करेंगे, हवन करेंगे, यही करेंगे, पूरा देश इसी काम में लगा हुआ था। ठीक है, तो यहाँ पर जो सारे सब्जेक्ट गवर्नमेंट ने रख लिए थे, बोला हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, तुम्हारे लिए छोटा छोटा, अब तुम मुझे छोटे छोटे गैर लाभकारी चीजें, तुमने सब कुछ एसेंशियल्स में डाल दिया, बोले ये जनता के हित के लिए हम करेंगे, हम करेंगे, तो हम तो हवन करेंगे। तो अब क्या होगा वहाँ पर सारे आपने, अब मेरे पास ऐसे तुमने उद्योग छोड़ दिए जिसमें मुझे प्रॉफिट नहीं मिलना है, तो मैं क्यों करूँगा? ठीक है, तो अब सरकार ने डी रिजर्वेशन नहीं कि अपने लिए जो आरक्षित विषय उसको ढील देनी शुरू की, आरक्षित विषयों में ढील देके। नेक्स्ट वन, अगला, तो इंडस्ट्री समझ में आया, जरूरी था हमारे लिए। दूसरा फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म। तो फाइनेंशियल सेक्टर मतलब वित्त क्षेत्र। अब मान लो तुम्हें इंडस्ट्री लगानी, अब तुम्हें चक्र याद आ रहा होगा, चक्र में सोचो मुझे निवेश करना है, लेकिन निवेश के लिए मेरे पास पैसा कहाँ से आएगा? अब देखो ये चीज पहले पढ़ाता तुम बिल्कुल नहीं समझ पाते, ठीक है, कोई भी टीचर पढ़ाता तुम उसको याद कर लेते, हाँ सर ने ऐसे ऐसे लिखाया है, ठीक है, पैराग्राफ, लेकिन अब तुम्हें समझ में आ गया। अब मुझे मान लो मुझे निवेश करना है, इंडस्ट्री कहती है निवेश करना पड़ेगा, मुझे मशीन लगानी, मेरे घर में मुझे मशीन लगानी है, मान लो मुझे गेहूँ पीसने की मशीन लगानी है, ठीक है, मैं देश का, मैं आटा बेच के पैसा कमाना चाहता हूँ, लेकिन मशीन के लिए मुझे क्या चाहिए? क्या चाहिए? मुझे इन्वेस्टमेंट चाहिए। और इन्वेस्टमेंट कहाँ से आएगा? चाहे मेरा बैंक मुझे लोन दे दे, या मैं अगर ताकतवर हूँ तो मैं किसी से एफडीआई एफडीआई लेके करना चाहता हूँ। तो ये कहाँ से आता है? तुम्हारे वित्त क्षेत्र से आता है, फाइनेंशियल सेक्टर बोलते हैं। ये क्या काम करता है? ये इंडस्ट्री को, ठीक है, इंडस्ट्री को, निवेश को इनपुट देता है, ताकत देता है। कि मान लो तुम ही हो, तुम कह रहे हो तुम्हारे माता, तुम्हारे पिताजी हैं, या तुम्हारे घर में कोई भाई है, इसकी नौकरी नहीं लगी, बोले चलो भाई हम जो है वो आटा पीसने की चक्की, लोग मसाला पीसने की चक्की वक्की लगाते हैं, तो लगाते हैं, लेकिन उसके लिए पैसा चाहिए ना। अब मान लीजिए कोई गरीब, अगर वही ऋण हम उसको दे दें, फाइनेंशियल सेक्टर दे दें कि भैया आपको आसानी से लोन मिल जा रहा है। अभी किसी बच्चे ने लिखा कि स्टार्टअप मॉडल इसराइल की तरह अपनाना चाहिए, तो स्टार्टअप मॉडल के लिए कहाँ से, ठीक है, मान लो मैं ही था, मुझे सोलर पैनल लगाने हैं, या जैसे मैं जब आया कोचिंग में तो मुझे, मैंने बहुत कम पैसे से शुरुआत की, ठीक है, बहुत कम पैसे, लोग मुझे पागल कहते थे कि यार इसके पास तो है, वो पुरानी कुर्सियाँ खरीद के मैंने शुरू की थी, यानी कोचिंग संरचना के लिए मेरे पास कुछ नहीं था।
तो मैं एक बार क्या हुआ कि किसी ने मुझे सलाह दी कि आप चले जाओ, बैंक में लोन मिल जाएगा। यकीन मानिए जो उन्होंने मुझे दौड़ाया है और जितने मैंने वहाँ पे मुझे सरकारी चीजों से जो घृणा हुई है उसके बाद, वो मतलब इतना कि मतलब आप अपना काम करने जा रहे हैं, आपको एक रुपए कोई सहायता देने वाला नहीं, कोई नहीं, ठीक है, कोई नहीं। ऐसी ऐसी बातें की कि मन किया बस काश उठ के अगर इसको मैं दे पाता एक काम भर का तो मैं इसको दे देता, जो दूसरी तरफ कुर्सी बैठा हुआ है, जो ऐसा ज्ञान बांट रहा है। तो ये देश जो था वहाँ पे फाइनेंशियल सिस्टम हमारा बहुत वीक है, ठीक है। तो हमने क्या दूसरा हमें करना था, फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म करना था, वित्त क्षेत्र सुधार। पहले क्या था, एक्सेस कंट्रोल ऑफ आरबीआई, छींकना है, थूकना है, कर्ज देना सब आरबीआई तय करेगा, ठीक है। बैंक अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकता, प्राइवेट बैंक जैसा कोई कॉन्सेप्ट था नहीं हमारे पास, सब कुछ सरकारी सरकारी। तो फिर क्या हुआ, फिर सरकारी सरकारी है तो सरकारी ऑफिस में पता नहीं तुम बैंक में पहले गए नहीं हो, चले कोई फॉर्म वार्म भरना होता था ना तो हालत खराब हो जाती थी। उसमें एक जैसे चश्मा, जब कंप्यूटर आया था ऐसे चश्मा लटका एक आदमी होता था, उसमें ऐसे कंप्यूटर में बटन ऐसे दबाता जैसे लग रहा बम दबा देगा अभी, ठीक है, फूट जाएगा धीरे धीरे करके। उसमें भी लंच टाइम, फलाना टाइम, गंदगी, थूक सब। आज के बैंक देखो कितने साफ सुथरे, सारा काम डिजिटलाइज मोनेटाइज हो रहा है, सब कुछ मॉनेटरी। पहले ऐसा नहीं हुआ करता था। चलो नेक्स्ट, तो अभी क्या करना, अब तुम्हें समझ में आ गया, इसको अगर नहीं करेंगे तो ये अब नहीं होगा। अब तुम्हारे लिए अलग-अलग पार्ट नहीं है, ये हमारे लिए जरूरी है। इसलिए अब तुम्हें समझ में आ गया कि हम बैंकों को क्यों, अ, जो है वो मर्ज कर रहे हैं, हम बैंकों की पूंजी क्यों बढ़ा रहे हैं, हम उसको ज्यादा स्वायत्तता क्यों, हम ऑटोनॉमी क्यों दे रहे हैं। अब तुम्हें समझ में आ गया। सिर्फ इंडस्ट्रियल पॉलिसी बनाने से इंडस्ट्री आगे नहीं जाएगी। और मैंने ज्योग्राफी में तुम्हें बताया था कि भारत में इंडस्ट्री जो है ज्यादा कभी आजादी के बाद ग्रोथ ही नहीं कर पाई है। उसके पीछे कारण है क्योंकि ये बहुत बड़ा सेगमेंट है। अभी किसी बच्चे ने रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स के बारे में पूछा था, आ गया, देखो तुम्हारे सारे सवालों का जवाब यही होगा, ठीक है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, उस समय हमारा एक्सेस कंट्रोल ऑफ आरबीआई लिखो, आरबीआई के अत्यधिक नियंत्रण को कम करना, उन्हें ज्यादा स्वायत्तता देना, मोर ऑटोनॉमी। मुझे डिसीजन लेना है, मुझे डिसीजन लेने दो, डिसीजन मुझे लेना है, तय तुम कर रहे हो ऊपर बैठे बैठे। आरबीआई सीधे कस्टमर से डील नहीं करती है, बैंक कस्टमर से डील करते हैं। जो कस्टमर से डील नहीं कर रहा है वो नियम बना रहा है। देखो मजेदार कितना हमारे यहाँ कितनी जो चिरांद कितनी लोगों ने फैलाई थी, ठीक है। जो कस्टमर से डील नहीं कर रहा है वो नियम बना रहा है, जो कस्टमर से डील कर रहा है, जिसको कस्टमर की नीड समझनी है, वो नियम नहीं बना सकता, वो अपने लिए फ्रीडम नहीं ले सकता। ये हमारे जो है आयरनी हमारे देश में बहुत भारी पड़ी हमें। आगे देखते हैं टैक्स रिफॉर्म्स, कर सुधार। ये भी जो हमने रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स बताया, रेट्रोस्पेक्टिव उल्टा, बोले ज्यादा कमाओगे ज्यादा छीन लेंगे तुमसे, तो बोले इसको हटाओ यार। जो हमारे देश में क्या होता है मिडिल क्लास के लिए, जैसे हम लोग मिडिल क्लास से सरकारी वो हम क्या नाम है ये नौकरी थी हमारे पास, जॉब, अरे तीन तीन क्रेडिट कार्ड थे, कोई टेंशन नहीं, क्रेडिट कार्ड लाइफ थी हमारी, कोई मस्त मतलब चेक कार्ड दे दिया, ये फलाना कर दिया, बड़ा ईजी था। जब बिजनेस में आए नौकरी छोड़ छाड़ के, भाई साहब एक क्रेडिट कार्ड कोई देने को तैयार नहीं हमारा, क्योंकि हम बिजनेस क्लास को तो ये देश एक चोर की तरह देखता है, बहुत गंदगी है। ये मुझे मौका मिला तो मैं प्रधानमंत्री के सामने बोल दूँगा। अभी मैंने किसी को जब मैं ये बेचारा एक केमिस्ट शॉप थी, उसको आके उसके यहाँ चालान काट के चले गए छह हजार रुपए का।
अब दिन भर काम कर रहा है। तो बिज़नेस क्लास को ये देश जो है, पुलिस वाले भी उसको जो है नोचते हैं हर तरीके से कि मतलब बिज़नेस क्लास है तो ये चोर होगा। जबकि ये देश बिज़नेस क्लास ही चला रहा है और शुरुआत से चलाता रहा है, क्योंकि ये जॉब क्रिएट करता है। ये जो है वो क्या करता है, ये आपको टैक्स सबसे ज़्यादा भरता है। सरकार ये जो बांट रही ना गरीबों को खाते में अठारह अठारह करोड़ रुपए या अठारह हज़ार करोड़ रुपए, ये पैसा आता कहाँ से? ये पैसा आता है करदाताओं का, और सबसे ज़्यादा कॉर्पोरेट टैक्स जो वो लोग भरते हैं मेहनत से। तो मुझे मेहनत करने का लॉजिक, तो मैं ज़्यादा पैसा कमाऊँगा तो मुझसे ज़्यादा खींच लोगे, तो फिर मैं क्यों कमाऊँगा यार, मैं भी जाऊँ नीचे। कभी हम भी सोचते हैं, जैसे सरकार ने सिंगल लॉकडाउन में भी जीएसटी एक दिन नहीं छोड़ा, हमें जीएसटी चुकानी थी, लेकिन सरकार, हम लोग सोचते थे यार हमारे लिए ना कोई मदद है, ना कोई इन्होंने छूट दी, ना कोई कुछ किया, और आप अगर गरीब हैं तो आपके लिए फ्री में अनाज, फ्री में फलाना ढिकाना, इससे बढ़िया गरीबी हो जाओ। तो ये देश जो है ना गरीबी को स्टेटस माँगता है, ये देश गरीबी को बढ़ावा देता है, ये देश तुम्हें प्रोत्साहित नहीं करता है कि तुम ज्यादा अच्छा कर सको। क्यों अमेरिका इतना ताकतवर देश बन गया, क्यों चाइना अपने लोग गरीबी से बाहर निकला? वो प्रोत्साहन देता है, हम प्रोत्साहन नहीं दे पाते। ठीक है, हम क्या करते हैं, अरे अमीर है तो चोर होगा, जल्दी लूटो इसको, हर आदमी लूटे लूटे रहे। पुलिस वाले हमें आके परेशान करते हैं, हर कोई जहाँ पे भी जहाँ पैसा जो जितना नोच पाएगा उतना नोचने की कोशिश करता है। ठीक है, तो ये चीज है। तो हमें टैक्स रिफॉर्म करने की बहुत आवश्यकता थी। सरकार बिल्कुल जैसे ही तुम थोड़ा सा अमीर हुए, पाप पापी हो, अमीर होने का मतलब पापी हो गया। ये देश गरीबी, बेचारी, लाचारी इस शब्द को बड़े बहुत फैसिनेट हो गए, तुम लोग भी इस्तेमाल करते हो। ठीक है, टैक्स रिफॉर्म, कर सुधार। तो कर सुधारों में सबसे पहले टैक्स के रेट को कम करो यार, मैं ज्यादा कमाऊं मैं ज्यादा टैक्स दूँ, ये क्या मतलब हुआ? तो ये बड़ा एक समस्या वाली बात हो जाएगी। टैक्स रेट, टैक्स रेट को कम करना, कर दरों को कम करना। दूसरा, इजी प्रोसीड्योर, एक टैक्स का अधिकारी पहुँच जाए, तुम्हें पता है अगर तुम एक बिजनेस चला रहे हो तो कई बार एक दो रुपए का हिसाब किताब जानते हो, जब जिनके यहाँ छापा वापा पड़ता है उसमें जब टैक्स वाले जब ब्लैक मनी लेके जाते हैं सरकारी, उनको जब नोचते हैं तो पता है वो एक या दो रुपए की कमी निकालते हैं। एक या दो रुपए की कमी भी, जो बोले तो अपराध तो अपराध है। हमारे एक जानने वाले के साथ हुआ। अब एक दो रुपए तुम इतने बड़े बिजनेस में एक दो रुपए उन्नीस बीस, ना ना वो दो बोले सरकार के लिए तो दो रुपया ही तो दो रुपये, ऐसे ऐसे बड़ी बड़ी बातें करते हैं। और तुम्हें पता क्या करते हैं, सारे अकाउंट सीज कर देंगे। और चूँकि सरकारी प्रोसीजर है वो चलता रहेगा, अब चक्कर लगाओ इनके पास उनके पास इनके पर, क्योंकि आपका पूरा बिजनेस सीज हो गया, आपके अकाउंट सीज हो गए, अब आप कुछ कर ही नहीं सकते। तो फिर वहाँ पे क्या करते हैं, वो फिर आपको नोचते हैं, फिर वो धीरे से तुम्हें ले जाते हैं, अच्छा जल्दी सेटल कराना है, आओ साइड बताते हैं, बोले इतना ले दे। अब आदमी क्या करे, उसका पूरा बिजनेस बर्बाद पड़ा है। तो ये देश अगर तुम इंडस्ट्रीज हम नहीं बन पाए ना, हम बिजनेस क्लास में नहीं जा पाए, इसके पीछे बहुत बड़ा कारण है। पूरा देश का जो है कल्चर ही इसी तरह से जो है वो सड़ा हुआ है। नेक्स्ट वन, आसान प्रक्रियाएँ। <laughs> आज तक हम लोग, मैं तुम्हें इकोनॉमी पढ़ा रहा हूँ, मैं गवर्नमेंट का टैक्स फॉर्म नहीं भर सकता।
नहीं भर सकता। मुझे सीए की मदद लेनी पड़ती है, उसको सर्विस चार्जेस देने पड़ते हैं कि भैया आप हमें हमारा फॉर्म भर दीजिए। ये स्थिति है कि वो सरकार ही जानती है वो कौन सी भाषा में लिखी। सिंधु घाटी की सभ्यता के बाद वो सबसे भयानक लिपि उसी में लिखी हुई है। बड़े से बड़ा आदमी नहीं समझ पाता कि क्या उसको चाहिए होता है। और मैंने एक दिन सीए से पूछा, मैंने कहा भाई कहीं कोई बच्चा मुझसे पूछ सकता है टैक्स, मुझे समझ, बोले सर सुनिए, टैक्स फॉर्म हम भर देते हैं, हमें रटा पड़ा कि कहाँ क्या भरना है, लेकिन इसके अंदर ये प्रोसीड्योर क्या लिखा है हमें भी नहीं पता। सीए ने मेरे मुझसे कहा, बोला सर हमें रटा पड़ा कि इस वाले में यहां भरना है, इस वाले में ये पत्र लगाने हैं, ये हमें डॉक्यूमेंट लगाने हैं, लेकिन एक्चुअली में पूछोगे क्यों है हमें भी नहीं पता, हमने उसको रट रखा है बस कि यहां पर उसी के हम आपसे पैसे लेते हैं। ये स्थिति है तुम्हारे यहां। Next one, foreign exchange reforms, विदेशी मुद्रा विनियमन। अब तुम्हें समझ में आ गया होगा, जब हमारे देश में पैसा कम होता है तो हम बाहर से पैसा लेते हैं। कहां लेते हैं? निवेश के लिए सबसे जरूरी है। लिखो, पहला हमने क्या किया, डिवैल्यूएशन ऑफ रुपी, मुद्रा की कीमत को कम किया, महंगाई बहुत ज्यादा हो गई थी। लिखो डिवैल्यूएशन ऑफ रुपी, इसमें हमें क्या करना था, एक्सपोर्ट को बढ़ावा देना, निर्यात को बढ़ावा देना और आयात को कम करना, इंपोर्ट को कम करना। दूसरा बैलेंस ऑफ पेमेंट, भुगतान संतुलन के संकट को कम करना, ये आगे हम पढ़ेंगे, इस पर दिमाग मत लगाना। भुगतान संतुलन के संकट को कम करना। खुशबू इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, अभी ये अलग चैप्टर है, मनी चैप्टर में आएगा। भुगतान संतुलन कम करना, फिर समझते जाओ इसको। ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट रिफॉर्म, दूसरा व्यापार और निवेश में सुधार, व्यापार और निवेश में सुधार। दूसरा reduction in tariff rates, tariff का मतलब होता है विदेश से जब कोई सामान आ रहा है उसमें ढेर सारा हम पैसा लगा, उसमें लगा देते थे, रिस्ट्रिक्शंस लगा देते थे। लिखो, इसको कस्टम ड्यूटी भी बोलते हैं। लिखो, सीमा शुल्क में कमी लाना, सीमा शुल्क में कमी लाना, ताकि जो सामान हमारे यहां कम है वो बाहर से हमारे यहां आ सके। दूसरा रिडक्शन इन लाइसेंस राज, लाइसेंस राज मतलब हर बात के लिए मुझे अनुमति लेनी पड़ती थी, एक इंस्पेक्टर आता था वो तय करता था। लाइसेंस राज में कमी लेकर आना। जैन साहब जब मनी पढ़ेंगे तब हम उसके बारे में बात करेंगे, अभी यहां पे बात करोगे तो समझ में नहीं आएगा। अभी तुम्हें यह समझो कि ये चीजें क्या हो रही है, अब तुम्हें समझ में आया ये सभी एक ही पार्ट, एक ही का हिस्सा है। क्लियर है? चलो दूसरा हमने क्या किया, प्राइवेटाइजेशन, निजीकरण। निजीकरण का मतलब क्या होता है? What is the meaning of privatisation? निजीकरण का मतलब क्या होता है? Ownership of government, reduce ownership of government. लिखो गवर्नमेंट, सरकार का स्वामित्व तो कम करना, तो हम लोग इसको विनिवेश बोलते हैं, डिसइन्वेस्टमेंट बोलते हैं। आज आपने देखा होगा हर चीज हम बेच रहे हैं, सरकार की हिस्सेदारी बेच रहे हैं, डिसइन्वेस्टमेंट करते हैं। क्वेश्चन आया था डिसइन्वेस्टमेंट क्यों करते हैं, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, सरकार अपनी भागीदारी को कम करता है। ये हमारी पॉलिसी 1991 में बन गई थी। तो जैसे अभी आजकल बोलते हैं अरे मोदी जी सब बेच रहे हैं, बेच रहे हैं, कांग्रेस वाले कर रहे हैं, अरे उन्हें नहीं पता कि उनकी पार्टी का ही जो है लिया हुआ था। कई बार जो इस तरह से बोलते रहते हैं, तो क्या होता है, हम उसको अपनी पॉलिटिक्स को, पॉलिसीज को हम पॉलिटिक्स के साथ जोड़ देते हैं। पॉलिसीज अनवरत होती है, राष्ट्र के लिए होती हैं, पॉलिटिक्स तो सरकारें बदल जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां पर ऑनरशिप ऑफ गवर्नमेंट, ठीक है, यानी कि सरकार का स्वामित्व तो कम करना, डिसइन्वेस्टमेंट, इसको विनिवेश कहते हैं, इसे विनिवेश कहते हैं। अगला है भूमंडलीकरण। इसे क्यों? क्योंकि हम पूरी वैश्विक अर्थव्यवस्था का भाग बन जाएँ, हम पूरे भूमंडल का भाग बन जाएँ। इससे हमारा जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट, फॉरेन समझ में आ रहा है एफडीआई कहाँ पर है? जब इन्वेस्टमेंट जब तक नहीं करोगे प्रोडक्शन नहीं होगा, प्रोडक्शन नहीं होगा तो एम्प्लॉयमेंट नहीं होगा, एम्प्लॉयमेंट नहीं होगा तो समझ गए, फॉरेन इन्वेस्टमेंट को बढ़ाना, विदेशी निवेश को बढ़ाना। दूसरा, removal of tariff and trade barriers. Next one, तमाम तरह के व्यापार अवरोधों को हटाना, तमाम तरह के व्यापार अवरोधों को बढ़ाना, हाँ, हटाना, व्यापार अवरोधों को हटाना, व्यापार अवरोधों को हटाना। तो जैसे हम लोग मोस्ट फेवर्ड नेशन का एक ट्रिक बनाते हैं, तो उसके साथ हम कई बार के सीमा शुल्क हम नहीं लेते हैं, फ्री कर देते हैं ताकि एक दूसरे के साथ हमारा व्यापार बढ़ना शुरू हो जाए। तो ये हमारे बेसिकली एल, पी और जी थे। इन तीनों को मिलाकर हमें कुछ नया करना था। क्या करना था? हमें उन्नीस सौ इक्यानवे की नई इंडस्ट्रियल पॉलिसी लेकर आनी थी। लिखो, तो एलपीजी से हमें क्या मिलना था? लिखो, नई इंडस्ट्रियल पॉलिसी, नई औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे की उपलब्धियाँ। उन्नीस सौ इक्यानवे, नई औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे की उपलब्धियाँ। हमें कुछ हासिल भी हुआ, हमने बहुत बड़ा कल्चरल शिफ्ट किया। उसके बाद हमारे पास विश्व के लोग आने लगे, नए नए मॉल्स खुलने लगे, नए नए ब्रांड्स आने लगे। नहीं तो इंडिया में कोई ब्रांड नहीं हुआ करता था। बैंकों में सुधार हुआ, प्राइवेट बैंक्स आने लगे, विदेशी बैंक आने लगे, और उनके साथ कल्चर आया उनका, ठीक है, उनका वर्किंग कल्चर आया। तो वो सिस्टम धीरे धीरे हमारा चेंज होना शुरू हुआ। डन। तो नेक्स्ट वन, इससे एक फायदा क्या हुआ? राइज ऑफ जीडीपी। तो हिंदू ग्रोथ रेट जो, जो कृष्णा ने दिया था, कृष्णन ने, तो वो उसको 3.7, 3.8 कहा जाता है, उससे निकल के हम जो है वो अब ज्यादा 6.7 पॉइंट तक पहुँचे। तो जीडीपी में वृद्धि हुई हमारी। Next one, rise in foreign exchange reserve, विदेशी मुद्रा भंडार में बढ़ोतरी। दूसरा, इन्फ्लेशन, महँगाई में कमी। अगला, फॉरेन इन्वेस्टमेंट में वृद्धि, इंक्रीज इन फॉरेन इन्वेस्टमेंट, विदेशी निवेश में वृद्धि।
अगला, प्रतियोगिता में वृद्धि। अब जैसे जैसे अब आने लगे, बाद में इनको देखिए देखिए तमाम सरकारी बैंकों से जब बिज़नेस छीनने लगा तो उन्होंने भी बहुत अपने आप को इंप्रूव किया। कॉम्पिटिटिवनेस, प्रतियोगिता में वृद्धि। और अगला है rise of India as economic power, और धीरे धीरे भारत एक आर्थिक शक्ति के रूप में उभरने लगा। चलें, एक आर्थिक शक्ति के रूप में उभार। अब इसके प्रोज एंड कॉन्स तुम लिखो कि भारत में 1991 के बाद क्या दिक्कतें आई। अब इसकी लिस्ट तुम बनाओ। हमारे अंदर आप 1991 के बाद से आप क्या सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक परिवर्तन देखते हैं, the changes in politics, economics and society, ये आप बनाएँगे, ठीक है। इसके बारे में आप मुझे बताएँगे। डन। तो ये हमारा 1991 का चैप्टर खत्म हुआ। भारत कैसे एलपीजी किया, क्यों किया, आपको ये सारा चीज समझ में आया। हमें किस किस तरह के रिस्ट्रिक्शन अभी खत्म करने थे और अभी भी हम उस तरह से नहीं कर पाए जिस तरह से हमें करना चाहिए था, राइट। हमारी ग्रोथ बहुत कम है। अब हमने खासतौर पर डिजिटल टेक्नोलॉजी आने के बाद हम काफी कुछ उसमें सुधार कर पा रहे हैं। अब कोई किसी को पीटता है, मारता है, पुलिस वाले डंडा चटकाते हैं, लोग वीडियो बना के डाल देते हैं, सस्पेंड हो जाते हैं वो लोग। पहले ये सब नहीं था, पुलिस वाले तब भी ठोंक लिया करते थे 1991 के बाद से। अब मतलब अंदर आदमी तो वही है यार, पहले वो जो कुर्ता पजामा पहन रहा उसको टाई बना के जो है वो बड़े बाबू बना दिया, उसको फर्क थोड़ा ना पड़ेगा, दिमाग तो उसका उल्टा ही है। तो जब तक टेक्नोलॉजी नहीं आप सेट करोगे तब तक कोई काम होना नहीं है।